हेलो एवरीवन, मैं विपुल अग्रवाल आपका एजुकेटर स्वागत करता हूं आपका science and fun पर। तो बच्चों, आज हम लोग economics के लेक्चर में अपना क्लास 11th का थर्ड चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है demand. काफ़ी बच्चों की भी demand रहती है इस चैप्टर को लेकर, क्योंकि ये चैप्टर economics का बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और जितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है उतना ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये एक रेलिवेंट वेटेज रखता है सिलेबस के अंदर और टीचर्स काफ़ी पसंद भी करते हैं इस चैप्टर से क्वेश्चंस बनाने में, और बच्चों को ये चैप्टर समझने में बहुत आसान और साथ के साथ बहुत इंटरेस्टिंग भी रहता है। साथ ही साथ जब बेटा कोई चीज़ आसान होती है ना, तो वो एक कॉम्प्लिकेशंस भी, एक नेचुरल कॉम्प्लिकेशन भी साथ में लेकर आता है। तो उस चैप्टर के अंदर वो कुछ छोटी-छोटी, अ, कंफ्यूजन वाले पॉइंट्स भी रहते हैं, कॉम्प्लेक्स पॉइंट्स भी रहते हैं, तो वो भी आपको बहुत अच्छे से समझने पड़ेंगे। वेल, जब तक मैं हूँ तब तक आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फिर आज हम इस चैप्टर से स्टार्ट करते हैं अपनी इस जर्नी को, हमारे चैप्टर नंबर थ्री की जर्नी को। ओके, तो बच्चों स्टार्ट करते हैं फिर हमारे चैप्टर नंबर थ्री जो कि है demand. सर क्या होता है demand, क्या मतलब है demand का? देखो, demand को समझने से पहले ना आपको कुछ तीन चीज़ों के बारे में समझना पड़ेगा, कुछ दो तीन चीज़ों के बारे में समझना पड़ेगा, तो आपको demand अच्छे से समझ में आ जाएगा। वो पहली चीज़ है सर हमारी क्या, डिज़ायर्स। पहले मैं demand के बारे में अगर बात करूं, अगर मैं demand के बारे में थोड़ी सी बात करूं, अगर मैं स्टूडेंट से पूछता हूं कि demand क्या होता है, तो एक स्टूडेंट जनरली बोलता है कि सर demand मतलब इच्छा, हमारी कोई विश, हमारी कोई डिज़ायर, वांट, उसको demand बोलते हैं। बट बेटा, बेटा economics की टर्म में ना demand का मतलब थोड़ा सा ब्रॉड होता है, थोड़ा सा बड़ा होता है। हमारी ये वांट, हमारी विशेस, इन सबसे थोड़ा सा इसका मीनिंग ना बड़ा होता है, कुछ एलिमेंट्स और इसके मीनिंग में जोड़ने पड़ते हैं, तब हमारा एक demand का क्लियर मीनिंग निकल कर आता है। तो आज economics के नज़रिए से हम लोग demand को समझेंगे कि economics के अंदर demand को क्या बोलते हैं। आ जाओ, तो पहले जो टर्म को हमें समझना है सर वो है डिज़ायर। डिज़ायर का मतलब होता है wish to buy something, wish to buy something. Demand का मतलब, डिज़ायर का मतलब हुआ सर जब हम किसी भी चीज़ को खरीदने के लिए अपनी इच्छा जताते हैं, अपना मन जताते हैं कि ये चीज़ खरीदने का हमारा मन है। वहाँ पर हम एबिलिटी की बात नहीं करते, हमारी औकात की बात नहीं करते, हम बस बोलते हैं ये चीज़ खरीदने का हमारा मन है। तो जहाँ पर हम लोग बस अपनी इच्छा जताते हैं, अपना विश बताते हैं, वो होती है बच्चों क्या, डिज़ायर। सेकंड कोई चीज़ अगर आपको समझनी है तो वो है क्या बच्चों, वांट्स।
वांट्स का मतलब क्या होता है बच्चों? वांट्स का मतलब क्या होता है? वांट्स का मतलब होता है बच्चों desires plus ability to buy, ability to buy. क्या मतलब आया सर? सर डिजायर्स का मतलब कोई भी चीज खरीदने की इच्छा जताना। अब यहाँ पे खड़े होकर मैं बोलता हूँ कि मेरा ना एंटालिया खरीदने का मन है, तो वो मेरा मन है, डिजायर है, ठीक है, वहां पर मैं एबिलिटी की बात नहीं कर रहा। अगर बेटा अगर मैं एंटेलिया खरीद सकता हूँ, जो हमारे अंबानी जी का घर है, अगर मैं वो खरीदूंगा तो वो मेरा मन है, ठीक है, खाली डिजायर्स है। अगर वो मेरी एबिलिटी है, मतलब अगर मैं उसको खरीदने की एबिलिटी भी रखता हूँ, उसको खरीदने के एबल भी हूँ, तो वो मेरा क्या बन जाएगा? वांट बन जाएगा। तो अगर मैं एंटीला खरीदने के, अ, डिजायर के साथ साथ उसको खरीदने की एबिलिटी भी रखता हूँ, तो वो मेरा डिजायर से क्या बन गया? वांट बन गया। तो यानी कि अगर मैं डिजायर में एबिलिटी टू बाय, बाय को भी प्लस कर दूं, अपनी खरीदने की, आ, आ, क्या बोलते हैं एबिलिटी को भी उसमें प्ल-, आ, प्लस कर दूंगा, तो मेरा डिजायर्स क्या बन जाएगा? वांट्स बन जाएगा। तो wants is equal to desire plus ability to buy, desires plus ability to buy. तो बात आ गई समझ में, जहां पर खाली हम विश करते हैं तो वो डिजायर हो गया, जिस जगह पर हम लोग विश के साथ साथ एबिलिटी को भी प्लस कर देते हैं तो वो हमारा क्या बन गया बच्चों? वांट बन गया। सर demand कैसे बनता है? demand कैसे बनता है? सर इस वांट्स के अंदर ना हमें दो चीज़ों को और प्लस करना पड़ेगा जो कि हमें क्या देगा? demand देगा। अगर मैं यहाँ पे demand की बात करूँ तो demand के अंदर मुझे इन दो चीज़ों को और प्लस करना पड़ेगा, यानी कि demand का मतलब क्या कि मेरे को वांट्स को भी प्लस करना पड़ेगा, मुझे अपनी वांट्स को प्लस करना पड़ेगा किसके साथ? दो पॉइंट के साथ, क्या? प्राइस और पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि एक टाइम पीरियड या, या कि एक टाइम पीरियड। तो ये मेरा बनकर आता है बच्चों क्या? demand. तो demand अल्टीमेटली ना चार चीजों को बताता है। क्या? पहले बात बताएगा डिजायर्स, यानी कि विलिंगनेस, विश या फिर विलिंगनेस टू बाय। अगर मैं डिजायर्स की जगह यहाँ पर लिख देता हूँ विलिंगनेस बताता है, विश बताता है, विलिंगनेस कि हमारा खरीदने का मन है भी या नहीं है। सेकंड हमें बताएगा एबिलिटी, यानी कि हमारा खरीदने का मन है, साथ साथ हम एबल भी होने चाहिए। थर्ड बताएगा प्राइस और चौथा बताएगा टाइम पीरियड। अगर ये चारों चीज़ें आपकी मैच हो रही हैं तो एक क्या बन जाता है आपका? demand बन जाता है। क्या बन जाता है आपका? demand बन जाता है। तो आओ अगर हम लोग demand की डेफिनेशन को पढ़ेंगे, अगर हम लोग demand की डेफिनेशन को पढ़ेंगे तो आइए देखिए। Sir demand is the quantity of a commodity. पहली चीज क्या निकल कर आई? demand किसे बोलते हैं भाई? क्वांटिटी।
भाई सीधी बात है, demand तो क्वांटिटी को ही रिफर करेगा ना किसी भी कमोडिटी के। मान के चलो कमोडिटी को यहाँ पर मैं बोल देता हूँ बच्चों टाटा नेक्सॉन, कमोडिटी को बोल देता हूँ मैं यहाँ पर टाटा नेक्सॉन, टाटा की जो गाड़ी आती है नेक्सॉन, उसको मैंने बोल दिया यहाँ पर commodity. Data consumer is willing, देखो आया नहीं आया willingness, willing. Third and able to buy, able to buy at each possible price. तो क्या आया फोर्थ पॉइंट निकल कर, possible price during a given period of time. Fifth point क्या आया, पीरियड ऑफ टाइम। तो बस इन्हीं चीज़ों के अंदर ना demand आपकी घूमती रहती है। तो अभी demand की डेफिनेशन को याद, याद कर लो। Demand is a quantity of a commodity that a consumer is willing and able to buy at a particular price during a given period of time. Clear है? अब सर क्या मतलब आया? सर यहाँ पर मैंने कमोडिटी का आपको मतलब बताया, कमोडिटी का मैंने एग्जाम्पल लिया टाटा नेक्सॉन, यहाँ पर मैंने कमोडिटी का एग्जाम्पल लिया टाटा नेक्सॉन। अब मेरी बात ध्यान से सुनना बच्चों, मैं गया मार्केट के अंदर, मुझे लेनी थी गाड़ी, ठीक है, मैं गया गाड़ी लेने के लिए। अब demand देखो मार्केट के अंदर क्रिएट कैसे होगी, अब demand को समझो, demand मार्केट के अंदर क्रिएट होती है, क्लियर है ना। अब सर demand क्रिएट कैसे होगी? पहली बात सर, क्या मैं नेक्सॉन खरीदने की मर्जी थी? क्या मैं नेक्सॉन खरीदना चाहता था? हाँ जी सर चाहता था। क्या मेरे पास मतलब मेरी औकात थी, क्या मेरी एबिलिटी थी कि मैं उसको खरीद सकता हूँ? हाँ जी सर थी। सर नेक्सॉन का प्राइस ना आठ लाख रुपए था, क्या मैं खरीदना चाहूँगा आठ लाख रुपए पर? हाँ था। और सर नेक्सॉन मेरे को एक महीने बाद मिलेगी, आज नहीं एक महीने बाद मिलेगी, क्या मैं एक महीने बाद खरीदने को रेडी हूँ? हाँ जी सर हूँ। तो क्या ये चारों पॉइंट क्लियर हुए नहीं हुए? मैं शोरूम वाले के पास गया, उसने बोला सर पहली बात तो ये बताओ क्या आप खरीदना चाहते हो? मैंने बोला हाँ जी चाहता हूँ। क्या आपके पास पैसे हैं खरीदने के? मैंने कहा हाँ है, क्यों नहीं है, बिल्कुल है। सर नौ लाख रुपए की है, आप पे कर दोगे? मैंने कहा हाँ जी ठीक है पे कर दूंगा। चौथी बात अभी नहीं मिलेगी, एक महीने बाद मिलेगी, खरीदोगे? मैंने कहा हाँ जी ठीक है खरीद लेंगे। तो सर मैं चारों चारों प्रॉपर्टीज पे ना एग्री कर रहा हूँ, यानी कि अपनी इच्छा भी जता रहा हूँ, एबिलिटी भी है, प्राइस पे भी एग्री कर गया और टाइम पर भी एग्री कर गया। जहां पर ये चारों चीजें हो गई वो बन गई क्या, मेरी demand बन गई। क्या बन गई, मेरी demand बन गई। एक एग्जाम्पल अगर इसी में लेके चलते हैं, जब शोरूम वाले ने बोला नौ लाख रुपए की है, मैंने कहा हाँ जी ठीक है देने को तैयार हूँ। उसने बोला आपको आज नहीं एक महीने बाद मिलेगी। मैंने कहा बेवकूफ़ समझा है क्या, नौ लाख रुपए भी दे रहा हूँ और एक महीने बाद भी मिलेगी मेरे को, मैं नहीं खरीदूंगा। तो क्यों? मैंने देखो यहाँ पर टाइम के लिए बच्चों मना करा कि एक महीने बाद मैं नहीं खरीदूंगा, तो demand कैंसिल हो गई नहीं हो गई। इसी वजह से चारों चीजें, चारों चीजें प्रेजेंट होना बहुत जरूरी है। क्या क्या सर? पहला विलिंगनेस, एबिलिटी, प्राइस और टाइम, ठीक है। और उसके बाद ऐसे करके जितनी भी क्वांटिटी की demand आएगी उसको बोलेंगे quantity of commodity demanded. Clear है बच्चों? तो demand यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा।
नेक्स्ट है सर, demand ना दो तरीके का होता है, पहला होता है इंडिविजुअल demand, दूसरा होता है मार्केट demand. पहला होता है इंडिविजुअल demand, दूसरा होता है मार्केट demand. सेम ना, सेम बिल्कुल डेफिनेशन वही demand वाली है। अगर आप पढ़ के देखेंगे, देखो इंडिविजुअल से समझ में आता होगा सिंगल पर्सन, यानी कि सिंगल पर्सन, सिंगल कंज्यूमर भी बोल सकता हूं मैं, सिंगल कंज्यूमर, ठीक है। और मार्केट का मतलब कलेक्शन ऑफ कंज्यूमर या फिर अ ग्रुप ऑफ कंज्यूमर, मतलब मोर देन वन कंज्यूमर अगर मैं बोल सकता हूँ, या फिर ऑल कंज्यूमर भी लिख सकते हो आप, यहाँ पे सारे कंज्यूमर इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। आइए देखिए, individual demand refers to the quantity of a commodity. देखो सही बात है, that a consumer is willing able to at each possible price during a given period of time. Same demand वाली डेफिनेशन है, सेम, बट यहाँ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा that a consumer, a consumer यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, वन कंज्यूमर की, वन कंज्यूमर की। तो जहां पर एक कंज्यूमर की demand की बात करें तो वो इंडिविजुअल demand हो गई। सेकंड क्या होता है, market demand. Market demand refers to the quantity of a commodity that all the consumers are, देखो same definition, willing and able to buy at each possible price during a given period of time, but all, यहाँ पर क्या आ रहा है, ऑल द कंज्यूमर्स, यहाँ पर क्या आ रहा है, ऑल द कंज्यूमर्स। तो difference between individual demand and market demand में सिर्फ एक डिफरेंस है कि इंडिविजुअल demand एक कंज्यूमर की बात करेगा और मार्केट demand सारे कंज्यूमर्स की बात करेगा, सारे कंज्यूमर्स की बात करेगा। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं कि ये बच्चों मेरा क्या है, एक एरिया है, ये मेरा एक एरिया है, उस एरिया में ना बहुत सारे कंज्यूमर्स हैं, ठीक है, बहुत सारे कंज्यूमर्स हैं। अगर मैं किसी एक कंज्यूमर को उठा के बात करूं तो इसका मतलब क्या हो गया, इंडिविजुअल demand. यहाँ पे मैं किसी एक कंज्यूमर की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या हो गया मेरा, इंडिविजुअल demand. अगर मैं सारे कंज्यूमर की मिला के बात करूंगा तो ये क्या हो गया मेरा, मार्केट demand. क्या हो गया मेरा, मार्केट demand हो गया, ठीक है। इसका एक एग्जांपल भी ले सकते हो। सपोज करो आप एक शॉप चलाते हो, आप शॉपकीपर की निगाह से सोचो, आप एक शॉप चलाते हो और आप शॉप चलाने के बाद क्या देख रहे हो कि आपके पास एक कस्टमर आया और उसने आपसे एक बड़ी अजीब सी demand करी। मान के चलो आप शूज़ बेचते हो, उस कस्टमर ने बोला कि मेरे को इस वाले मॉडल के शूज़ चाहिए, तो वो अकेला demand कर रहा है, उसकी एक कंज्यूमर की demand है, तो आपने बोला ठीक है, तो वो आपकी निगाह में क्या हुआ, इंडिविजुअल demand. जहां पर मान के चलो उसी शूज़ की demand बहुत सारे कंज्यूमर आके करने लगे, आ रहे हैं यार वो वाला शूज़ है, आ रहे हैं और सेम ही शूज़ की demand करे चले जा रहे हैं, तो वहां पर क्या बन गया, वो एक मार्केट demand बन गया। तो कंज्यूमर demand मतलब जहां पर एक कंज्यूमर की बात चले, मार्केट demand जहां पर ऑल द कंज्यूमर्स की बात चले। क्लियर है? अब गलती तो नहीं करोगे ना अपने एग्जाम में, पक्का ना? ठीक है। नेक्स्ट को देखिए, determinants of demand, individual demand. यहाँ पे बात करेंगे हम लोग इंडिविजुअल demand के डिटर्मिनेंट्स की। अब सर डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand का मतलब क्या हो गया, factors affecting demand, Factors affecting demand और इंडिविजुअल demand के केस में, यानी कि वो कौन से फैक्टर हैं जो कि एक इंडिविजुअल, जो कि एक सिंगल कंज्यूमर की demand को या तो बढ़ाते हैं या फिर कम करते हैं। क्लियर है? यानी कि एक सिंगल कंज्यूमर कब demand ज्यादा करेगा, कब demand कम करेगा, उसके पीछे के रीजन को बोलते हैं हम लोग डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand फैक्टर्स। यानी किस रीजन की वजह से कंज्यूमर demand ज्यादा करता है, किस रीजन की वजह से एक कंज्यूमर demand कम करता है, उस रीजन को हम लोग देखते हैं। तो उस रीजन में जो पहला रीजन आता है, जो फर्स्ट रीजन आता है, वो क्या होता है? प्राइस ऑफ ओन कमोडिटी, यानी कि वो जिस कमोडिटी की demand कर रहा है उसी कमोडिटी का प्राइस क्या होता है सर, पहला रीजन होता है। सेकंड क्या होता है? Price of related goods, price of related goods, यानी कि वो जिस कमोडिटी की बात कर रहा है, सपोज करो यहाँ पर वो बात कर रहा है, मैं मान के चलता हूँ यहाँ पर वो बात कर रहा है नेक्सॉन की, टाटा नेक्सॉन की बात कर रहा है, तो यहाँ पे प्राइस ऑन ओन कमोडिटी, तो यहाँ पे कमोडिटी का मतलब क्या हो गया, नेक्सॉन, यानी कि वो नेक्सॉन के ही प्राइस, नेक्सॉन का प्राइस ही डिसाइड करेगा ना कि वो खरीदना चाहता है या फिर नहीं खरीदना चाहता। ठीक है, क्लियर है, पहला रीजन तो ये हो गया। Sir price of related goods, यहाँ पर रिलेटेड गुड्स सपोज करो, यहाँ पर रिलेटेड गुड्स दो तरीके के हो सकते हैं, क्लियर है नहीं क्लियर है? यहाँ पर रिलेटेड गुड्स दो तरीके के हो सकते हैं। पहला क्या हो सकता है, पहला हो सकता है आपका सब्सटीट्यूट गुड्स, सेकंड हो सकता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। तो सप्लीमेंट्री गुड्स कौन से गुड्स जो कि एक्चुअल में कंपटीशन में खड़े होते हैं, जिन गुड्स को सब्सटीट्यूट कर सकते हो। यहाँ पर आप demand कर रहे थे नेक्सॉन की, हमने कमोडिटी क्या लिया, नेक्सॉन, तो नेक्सॉन की demand बेटा उसके रिलेटेड गुड्स के साथ भी ऊपर नीचे हो सकती है, यानी कि आप नेक्सॉन को demand रिलेटेड गुड्स के अकॉर्डिंग भी आप नेक्सॉन को demand करेंगे या फिर नहीं करेंगे। रिलेटेड गुड्स मतलब नेक्सॉन का एक कॉम्पिटिशन उठा लो, फॉर एग्जाम्पल नेक्सॉन का हमने कॉम्पिटिशन उठाया मारुति सुजुकी ब्रेजा, ठीक है, हमने जब ब्रेजा को लिया तो वो हमारा क्या होगा, सब्सटीट्यूट गुड्स, क्योंकि एक कस्टमर नेक्सॉन भी चला सकता है और नेक्सॉन की जगह, मैं क्या बोल रहा हूँ बात सुनना, नेक्सॉन की जगह यानी कि नेक्सॉन को किससे सब्सटीट्यूट कर सकता है, वो ब्रेजा से सब्सटीट्यूट कर सकता है। तो यानी कि कॉम्पिटिटर जो गुड्स होता है ना वो भी नेक्सॉन की demand पर इफेक्ट डालेगा। साथ के साथ सर कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, वो गुड्स जो कि नेक्सॉन के साथ बिकेगा, वो गुड्स जो कि नेक्सॉन के साथ बिकेगा। मेरे को एक बात बताओ, मेरे को एक बात बताओ, सपोज करो हम बात करते हैं यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स की कि आ, जो गुड्स साथ में बिकते हैं। पहले कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का मतलब क्या हो गया, जो गुड्स साथ में बिकते हैं। क्लियर है नहीं क्लियर है? एक बात बताओ सर, गाड़ी की एसेसरीज कब बिकेंगी? जब गाड़ी ज़्यादा बिकेगी तभी तो गाड़ी की एसेसरीज बिकेंगी।
बात आई समझ में? मान के चलो अगर मैं ये फ़ोन चला रहा हूँ, ये फ़ोन चला रहा हूँ, तो मेरा phone is a main product and the accessories for this phone, यानी कि इस फ़ोन की जो बैक कवर है, जो स्क्रीन गार्ड है, इसकी demand कब ज़्यादा इंक्रीज होगी? तब मेरे फ़ोन की demand ज़्यादा इंक्रीज होगी क्योंकि ये साथ में बिकेंगे। तो सब्सटीट्यूट गुड्स का मतलब वो गुड्स जो कि एक्सचेंज करा जा सकता है, एक दूसरे को रिप्लेस कर सकते हैं, सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, और कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स वो गुड्स जो कि एक दूसरे के साथ में बिकेंगे। ठीक है, थर्ड जो इसका रीज़न होता है वो होता है सर इनकम। थर्ड रीजन होता है वो क्या होता है? Income of the consumer. Sir of course ही बात है, कंज्यूमर की इनकम भी demand पर इफेक्ट डालेगा। कंज्यूमर की इनकम होगी तो demand भी होगी, इनकम कम होगी तो demand कम होगी। क्लियर बात है। फोर्थ पॉइंट क्या है आपका? Taste and preferences. Taste and preferences. Sir अगर कंज्यूमर का टेस्ट, कंज्यूमर का प्रेफरेंस, यानी कि कंज्यूमर किस आइटम को खरीदने के फेवर में है, उसकी क्या इच्छा है, एक फैशन के ट्रेंड के अकॉर्डिंग भी चलेगा ना। अगर कस्टमर का टेस्ट कैसा है, कस्टमर का, आ, चीज़ें खरीदने के टाइम पर क्या माइंडसेट रहता है, वो चीज़ भी डिसाइड करेगा किसी कमोडिटी को खरीदने के लिए। सपोज करो अभी मार्केट में एक बहुत बढ़िया गाड़ी चल रही है, मैं एक, आ, नाम लूँ गाड़ी का, टाटा पंच, ठीक है, पंच गाड़ी का नाम लेता हूँ, बहुत मार्केट में छा रही है, सब कुछ है। बट अगर मैं गाड़ी खरीदने गया, मैं क्या देखता हूँ, यार मुझे पंच नहीं चाहिए, मेरे को ये गाड़ी पसंद नहीं है, मेरे को पसंद है वो बड़ी वाली गाड़ियाँ like Scorpio, X U V seven hundred, Innova, इस टाइप की गाड़ी। तो मैंने पंच को मना कर दिया ना, तो मैंने पंच को प्राइस की वजह से मना नहीं करा, इनकम की वजह से मना नहीं करा, अपने टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस की वजह से मना करा कि वो गाड़ी मुझे चलाने का मन ही नहीं है, मुझे गाड़ी का जो शौक है ना, जो शौक है गाड़ी का, वो तो बड़ी गाड़ियों का शौक है। बात आई समझ में? फिफ्थ है बच्चों क्या? Future expectation. फिफ्थ है बच्चों क्या? Future expectation. Future expectation of prices. Fifth point ये होता है। ये कुछ आपके पास पांच फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से आपकी demand क्या करती है, चेंज करती है। आओ इन फैक्टर्स को डिटेल में एक बार देखते हैं। पहला क्या होता है आपका, पहला क्या होता है आपका price of the given commodity, यानी कि जिस कमोडिटी की demand की बात कर रहे हैं उसी कमोडिटी के प्राइस की बात करेंगे। तो सर इन दोनों के बीच में एक इनवर्स रिलेशनशिप होता है, किसमें, प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में। कहने का मतलब एक कस्टमर, आप देखते भी होंगे जब सस्ता होता है ना गुड्स तो कस्टमर ज़्यादा demand करता है, जब गुड्स महंगा हो जाता है यानी कि प्राइस कम हो गए तो demand बढ़ जाती है, प्राइस बढ़ गए तो demand कम हो जाती है। तो एक इनवर्स रिलेशनशिप होता है, प्राइस ऊपर जाएगा demand नीचे जाएगी, प्राइस नीचे जाएगा demand ऊपर जाएगी। तो there is a inverse relationship, there is a inverse relationship. Second देखेंगे price of the related goods. मैंने बताया था ना एक कमोडिटी का demand उसके रिलेटेड गुड्स पे भी डिपेंड करता है। तो पहला रिलेटेड गुड कौन सा होता है, सब्सटीट्यूट गुड्स। सब्सटीट्यूट गुड्स मतलब जो एक दूसरे की जगह पर यूज हो सकते हैं, यानी कि एक कस्टमर अगर चाय पी रहा है तो वो चाय की जगह कॉफी भी पी सकता है। एक कस्टमर अगर क्या बोलते हैं कोका कोला पी रहा है तो कोक की जगह वो पेप्सी भी पी सकता है। अगर एक कस्टमर नेक्सॉन चला रहा है तो नेक्सॉन की जगह वो टाटा ब्रेजा, वो सॉरी मारुति सुजुकी ब्रेजा भी चला सकता है।
बात आ गई समझ में यहाँ पर नहीं आ गई? तो ऐसे बोलते हैं सब्सटीट्यूट गुड्स। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स कौन से होते हैं? कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि एक दूसरे के साथ में बिकेंगे, यानी कि एक फोन की एसेसरीज फोन के साथ बिकेगी, तो फोन की एसेसरीज और phone are the complementary goods. Apple का आईफोन और उसके एप्पल वॉच और एप्पल एयरपॉड्स, ये तीनों कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है क्योंकि एक दूसरे के साथ में बिकेंगे। क्लियर है? तो सब्सटीट्यूट गुड्स क्या होते हैं? An increase in the price of substitute goods leads to an increase in the demand for given commodity and vice versa. Sir मैं सब्सटीट्यूट गुड्स में एग्जांपल लेता हूं क्या, टी का और कॉफी का। मेरे को एक बात बताओ, अगर मुझे टी की demand बढ़ानी है, मुझे टी की demand इंक्रीज करनी है, तो मैं कॉफ़ी का प्राइस इंक्रीज कर दूंगा। आप कॉफ़ी का प्राइस इंक्रीज करके देखो, आप कॉफ़ी का प्राइस आप इंक्रीज करोगे तो कॉफ़ी जो पब्लिक है ना, जो मार्केट है, वो कॉफ़ी को कम अडॉप्ट करेगा, क्योंकि आप कॉफ़ी का प्राइस बढ़ा दोगे तो कॉफ़ी की demand कम हो जाएगी। अगर कॉफ़ी की demand कम हो गई तो कस्टमर कॉफ़ी से कहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, टी पर शिफ्ट हो जाएगा। तो इन दोनों के बीच में कैसा रिलेशन है? एक पॉजिटिव रिलेशन है। क्या एक पॉजिटिव रिलेशन है? <coughs> ऑन द अदर साइड अगर कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स की बात करूं तो इसमें जान के देखना, अगर मैं आईफोन और एप्पल वॉच, मैं एक काम करता हूं, देखो मैंने आईफोन का demand अगर मेरे को इंक्रीज करनी है तो मैं आईफोन का प्राइस को डिक्रीज कर दूंगा। सीधी सी बात है भाई, आईफोन की demand को आ, क्या बोलते हैं इंक्रीज करने के लिए अगर मैं मान, इधर चलो इधर देखो, ये चीज़ छोड़ो और एक एग्जांपल देखो, उल्टा कर देते हैं इसको। मैंने बोला एप्पल वॉच और आईफोन। सर एक बार मेरे को बताओ कि एप्पल वॉच की demand कब इंक्रीज होगी? एप्पल वॉच की demand कब इंक्रीज होगी? जब आईफोन की demand इंक्रीज होगी, सिंपल, जब आईफोन की demand इंक्रीज होगी। क्लियर बात है या नहीं है? और आईफोन की demand कब इंक्रीज होगी? जब आईफोन के प्राइस डिक्रीज होंगे। तो इसके बीच में देखो अब क्या हुआ कि increase in the price of the complementary goods leads to a decrease in the demand for a given commodity. कहने का मतलब ध्यान से सुनना, अगर मैं इस जगह पर एप्पल आईफोन के प्राइस को बढ़ा दूंगा तो उसकी demand क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जब एप्पल आईफोन की demand कम हो गई तो यहाँ पर सर एप्पल वॉच की भी demand कम हो जाएगी। तो यानी कि जब एक कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का प्राइस बढ़ जाता है ना, तो उसकी वजह से जो हमारी गिवन कमोडिटी है उसका demand कम हो जाएगा। तो इसके बीच में कैसा रिलेशन आया सर? इसके बीच में आया नेगेटिव रिलेशन या इनवर्स रिलेशन भी बोल सकते हैं, नेगेटिव या फिर इनवर्स रिलेशन।
तो पॉजिटिव रिलेशन का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा सब्सटीट्यूट गुड का प्राइस बढ़ा तो जिसकी वजह से हमारी कमोडिटी का यानी कि गिवन कमोडिटी का demand भी बढ़ गया, यानी कि सब्सटीट्यूट गुड्स के प्राइस बढ़ने की वजह से गिवन कमोडिटी का demand बढ़ गया, ठीक है, पॉजिटिव रिलेशन। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में क्या हुआ, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का प्राइस कम होने की वजह से हमारी गिवन कमोडिटी का demand बढ़ जाएगा। अगर कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का प्राइस इंक्रीज हुआ तो हमारी गिवन कमोडिटी का demand डिक्रीज हो जाएगा। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो सब्सटीट्यूट गुड्स में पॉजिटिव रिलेशन होता है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में नेगेटिव और इन्वर्स रिलेशन होता है। कहने का मतलब प्राइस बढ़ेगा, और प्राइस बढ़ने के साथ साथ demand बढ़ रही है तो पॉजिटिव रिलेशन, और प्राइस बढ़ने की वजह से demand कम हो रही है तो नेगेटिव रिलेशन, ठीक है। थर्ड है बच्चों आपका क्या, income of the consumer. Income of the consumer क्या होता है sir? Demand for a commodity is also affected by the income of the consumer. अब इनकम ऑफ द कंज्यूमर ना दो कैटेगरी में demand होती है। पहली कैटेगरी कौन सी होती है, नॉर्मल गुड की, दूसरी कैटेगरी होती है इंफीरियर गुड की। हम नॉर्मल गुड को समझने से पहले समझेंगे इंफीरियर गुड्स। देखो गुड्स ना तीन तरीके के होते हैं, नॉर्मल गुड्स, इंफीरियर गुड्स, तीसरा होता है आपका क्या, जो हाई स्टेटस वाला गुड्स से बोलते हैं, यानी कि जो स्टेटस डिफाइनिंग गुड्स होते हैं, जो स्टेटस को डिफाइन करते हैं, किसी इंसान की औकात को दिखाते हैं, बहुत महंगे वाले जो होते हैं। क्लियर है नहीं क्लियर है? ऐसे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इंफीरियर गुड्स की बात करें, यानी कि इंफीरियर गुड्स वो गुड्स होता है जो कि एक लो क्वालिटी का गुड होता है। क्या होता है? लो क्वालिटी का, लो क्वालिटी का गुड्स होता है, और इस गुड्स को कंज्यूमर तब कंज्यूम करता है जब उसकी इनकम कम होती है, जब उसकी इनकम कम होती है। बात आई समझ में यहाँ पर नहीं आई? यानी कि इंफीरियर गुड्स वो गुड्स जो, जो, जो कि क्वालिटी में बहुत ज़्यादा कम होता है, लो क्वालिटी का होता है, और उसे कंज्यूमर तब कंज्यूम करता है जब उसकी इनकम कम होती है। तो यानी कि सर अगर इनकम बढ़ जाएगी तो कंज्यूमर इंफीरियर गुड्स को कंज्यूम करना बंद कर देगा? हाँ जी कर देगा, बिल्कुल कर देगा। इसका बड़ा अच्छा सा एग्जाम्पल देता हूँ। मान के चलो एक मजदूर बैठ के बीड़ी पी रहा है, तो मजदूर के लिए वो बीड़ी ना इंफीरियर गुड्स होगी, क्योंकि मजदूर को पता है कि मैं अगर ज़्यादा पैसे कमाने लगूंगा तो मैं बीड़ी छोड़ के सिगरेट पे शिफ्ट कर जाऊंगा, तो बीड़ी इज इंफीरियर गुड। बात आई समझ में यहाँ पे नहीं आई? तो जैसे ही मजदूर की इनकम बढ़ेगी तो बीड़ी की demand कम हो जाएगी, सिगरेट की demand बढ़ जाएगी, ठीक है। अगर हम यहाँ पर देखें देन इंक्रीज इन इनकम, अगर इनकम में इंक्रीज होगा तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, demand डिक्रीज हो जाएगा। demand क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो मजदूर की जब इनकम बढ़ी तो उसकी वजह से बीड़ी की demand कम हो गई थी। क्लियर था नहीं क्लियर था? तो यानी कि इंफीरियर गुड के केस में कैसा रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन। इनवर्स रिलेशन कि जब मजदूर की इनकम, इनकम बढ़ी थी तो demand क्या हो गई थी, कम हो गई थी, क्योंकि वो क्यों करेगा, अब लो क्वालिटी गुड्स को कंज्यूम क्यों करेगा, उसकी demand कम हो जाएगी। लेकिन अगर मजदूर की इनकम कम हो गई, यानी कि भाई जो इंसान सिगरेट पीता है ना तो उसकी इनकम कम हो गई तो वो बीड़ी पीना चालू कर देगा, तो यानी कि इनकम कम होने की वजह से इंफीरियर गुड की demand क्या होने लगेगी, बढ़ने लगेगी।
बात आ गई समझ में? दूसरा क्या है, if the, uh, दूसरा देखते हैं नॉर्मल गुड। नॉर्मल गुड वो जिसकी की टर्म्स एंड कंडीशन नॉर्मली रहती है, जो हम नॉर्मल अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, यानी कि हमारी इनकम बढ़ गई तब भी हम उसी गुड्स को यूज़ करेंगे, हमारी इनकम कम हो गई तब भी हम उसी गुड्स को यूज़ करेंगे, बट उसकी demand कम ज़्यादा हो सकती है। जब इनकम बढ़ जाएगी तो हम ज़्यादा यूज़ करेंगे, जब इनकम कम हो जाएगी तो हम कम यूज़ करेंगे। क्लियर है? आ जाओ। अब इस केस में क्या होता है, in the given, uh, commodity, uh, then increase in demand, अगर इंक्रीज इन इनकम, अगर हमारी इनकम इंक्रीज होती है तो वो हमारी demand को भी इंक्रीज कर देगी। यानी कि इस इस केस में क्या होगा कि अगर हमारी इनकम इंक्रीज हो गई तो हमारी demand भी इंक्रीज हो जाएगी। यानी कि नॉर्मल गुड्स में कंज्यूमर कैसे बिहेव करता है, नॉर्मल गुड्स में कंज्यूमर बिहेव करता है कि अगर उसकी इनकम बढ़ गई तो demand भी बढ़ा देगा, अगर उसकी इनकम कम होगी तो demand भी कम हो जाएगी। और नॉर्मल गुड्स में अगर इनकम कम हो गई तो वो demand क्या कर देगा, कम कर देगा। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो इसमें कैसा रिलेशन है, इसमें कैसा रिलेशन है, इसमें सर पॉजिटिव रिलेशन है। तो बच्चों बात आ गई होगी समझ में, यानी कि जो, अ, कंज्यूमर की इनकम, इनकम में दो तरीके के गुड्स होते हैं, इंफीरियर गुड्स और नॉर्मल गुड्स। इंफीरियर गुड्स के केस में सर इनवर्स रिलेशन होता है कि अगर इनकम कस्टमर की बढ़ जाती है तो वो खराब क्वालिटी का गुड्स कंज्यूम करना कम कर देगा, demand कम हो जाएगी। अगर एक कंज्यूमर की इनकम कम हो गई तो इंफीरियर गुड्स की demand बढ़ जाएगी, वो लो क्वालिटी गुड्स को कंज्यूम करना स्टार्ट कर देगा। नॉर्मल गुड्स के केस में क्या होता है, नॉर्मल गुड्स के केस में पॉजिटिव रिलेशन होता है, यानी कि एक कंज्यूमर की इनकम जब बढ़ जाती है तो नॉर्मल गुड्स को ज़्यादा कंज्यूम करेगा, और एक कंज्यूमर की इनकम जब कम हो जाती है तो नॉर्मल गुड्स को कम कंज्यूम करेगा। क्लियर है? नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है क्या, टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस। देखो बहुत आसान है, if the commodity is in fashion और is preferred by the consumer then demand for such commodity rises. On the other hand demand for a commodity falls if the consumer have no taste for that commodity. यानी कि देखो एक कमोडिटी की demand ना टेस्ट और प्रेफरेंस पे भी डिपेंड करती है, ट्रेंड पे भी डिपेंड करती है, फैशन पे भी डिपेंड करती है। अगर मान के चलो कोई चीज़ फैशन में चल रही है, अगर आप कोई कमोडिटी फैशन के अकॉर्डिंग चल रही है तो उसकी demand ऑफकोर्स की बात है बढ़ेगी। और अगर कोई, अ, कोई, अ, कमोडिटी है उसकी demand फैशन के अकॉर्डिंग नहीं है तो उसकी demand ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? क्लियर है नहीं क्लियर है? इसका सबसे एग्जाम, सबसे अच्छा एग्जाम्पल इसका हम लोग कपड़ों में देखते हैं, ठीक है। कपड़ों में आप देखते हैं बच्चे कि हर साल एक नया ट्रेंड आता है, हर साल एक नए तरीके के, अ, डिज़ाइन निकल कर आती है, नए तरीके की फिटिंग्स निकल कर आती हैं कपड़ों में। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि आज आपको आज से पाँच साल पुरानी तरीके की फिटिंग पहननी है तो आप क्या पहनोगे? नहीं, आप उस चीज़ की demand ही क्रिएट नहीं करोगे, क्योंकि पता है आपको वो, वो प्रोडक्ट चाहिए जो आज की, जो आज की मार्केट फैशन के अकॉर्डिंग चले, जो आज के फैशन के अकॉर्डिंग चले।
बात की समझ में यहाँ पर नहीं है बच्चों, क्लियर है। जैसे पहले चलता था बच्चों, जब पुराने हम अमिताभ बच्चन की जो एंग्री यंग मैन वाले टाइम की जब हम मूवीज वगैरह देखते थे तो वो क्या करते थे अमित जी, अ, अपनी जो पैंट थी ना वो नीचे से बेल बॉटम वाली हम लोग पैंट बोलते थे, लेकिन आज वो नहीं चल रही। क्यों नहीं चल रही? क्योंकि आज वो फैशन में ही नहीं है। तो ऑफकोर्स ही बात है, एक, एक जो प्रोड्यूसर होगा वो कौन से गुड्स को, कौन से गुड्स को प्रोड्यूस करेगा? वो उन गुड्स को प्रोड्यूस करेगा जो कि आज की जनता चाहती है पहनना, जो कि आज की जनता फैशन में रहना चाहती है, इस वजह से। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो यानी कि demand उन गुड्स की इंक्रीज होगी जो कि कस्टमर को पसंद आएगा, जो कि कस्टमर को लगेगा हाँ ये चीज़ फैशन में है, और उन गुड्स की demand कम हो जाएगी जो कि आउट ऑफ फैशन यानी कि आउट ऑफ ट्रेंड चला जाएगा, जो कि कस्टमर को पसंद नहीं आएंगी, कस्टमर प्रेफर नहीं करेंगे। नेक्स्ट है आपका क्या, expectation of change in the price, expectation of change in the price of future prices, यानी कि फ्यूचर प्राइसेस uh, में चेंजेस आना, किसी कमोडिटी के प्राइसेस में क्या चेंज आएगा उसके अकॉर्डिंग भी demand चेंज होती है। मेरे को बच्चों एक, एक बात बताओ, मैं यहाँ पर आपको नेक्सॉन का एग्जांपल देता हूँ, मैं आपको नेक्सॉन का एग्जांपल देता हूँ। अगर, अगर ध्यान से सुनना, अगर टाटा कंपनी ये बोले कि नेक्सॉन ना वन मंथ लेटर, एक महीने बाद एक लाख रुपए, वन लाख कॉस्टियर हो जाएगी, यानी कि एक लाख रुपए महंगी हो जाएगी, ठीक है। दूसरी बात बोलता है कि वन मंथ लेटर एक लाख रुपए चीपर हो जाएगी, सस्ती हो जाएगी। अब देखो दोनों केस में ध्यान देना, यहाँ पर हम बात करने किसकी, फ्यूचर प्राइसेस की, फ्यूचर प्राइसेस बढ़ेंगे या फ्यूचर प्राइसेस कम होंगे। अगर हमारे फ्यूचर प्राइसेस इंक्रीज होंगे, अगर हमारे फ्यूचर में प्राइसेस इंक्रीज होंगे तो बच्चों आज की demand इंक्रीज होगी। ध्यान से सुनना, अगर फ्यूचर प्राइसेस इंक्रीज होंगे तो प्रेजेंट की demand इंक्रीज होगी। अगर मुझे पता लगेगा कि नेक्सॉन एक महीने बाद एक लाख रुपए महंगी होने वाली है तो मैं आज ही उसको खरीदने चला जाऊंगा, तो करंट में उसकी demand बढ़ जाएगी। और अगर मुझे ये पता लगेगा कि फ्यूचर में नेक्सॉन के प्राइसेस कम हो जाएंगे तो आज मैं क्यों खरीदूंगा भाई, मैं तो एक महीने बाद जाकर खरीदूंगा ना, तो आज demand कम हो जाएगी। यानी कि जब फ्यूचर प्राइसेस बढ़ रहे होंगे तो करंट demand इंक्रीज हो जाएगी, जहाँ पे फ्यूचर प्राइसेस कम हो रहे होंगे वहां पे करंट demand भी डिक्रीज हो जाएगी। बात आगे समझ में नहीं आ गए? अब देखो अगर कमोडिटी का प्राइस फ्यूचर में एक्सपेक्टेड है कि वो इंक्रीज करेगा तो पीपल ज़्यादा परचेज करेगा, जिसकी वजह से demand इंक्रीज हो जाएगी और इसका वाइसी वर्सा भी होगा, ठीक है, इसका वाइसी वर्सा भी होगा। तो अगर पहले केस में हम लोग देखें तो अगर हमारे फ्यूचर प्राइसेस इंक्रीज कर रहे हैं तो हमारी demand भी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी, यानी कि पॉजिटिव रिलेशन है, पॉजिटिव रिलेशन है।
और अगर हमारे फ्यूचर प्राइसेस और अगर हमारे फ्यूचर प्राइसेस डिक्रीज करेंगे तो हमारी demand भी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। तो यहाँ पे भी पॉजिटिव रिलेशन है। तो यानी कि हमारा जो expectation of change in the price in future है ना, वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव रिलेशन शो करता है। क्या शो करता है, पॉजिटिव रिलेशन को शो करता है। नेक्स्ट देखते हैं determinants of demand, market demand. अब सर वो कौन से फैक्टर हैं जो कि मार्केट demand को चेंज करते हैं? सर मार्केट demand और इंडिविजुअल demand की फैक्टर सेम है, यानी कि जो फैक्टर एक इंडिविजुअल की demand को अफेक्ट करेंगे वही फैक्टर मार्केट की demand को भी अफेक्ट करेंगे। बट मार्केट में तीन और फैक्टर्स होते हैं जो कि उसकी demand को अफेक्ट करेंगे, जो कि होते हैं size and composition of population, season and weather, third है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। ये तीन फैक्टर और होते हैं जो कि मार्केट की demand को इफेक्ट करेंगे। आइए देखते हैं पहला क्या, size and composition of population. Market demand of a commodity is affected by the size of population in the country. ठीक है, इंक्रीज इन पॉपुलेशन रेज, अब देखो ये ध्यान से सुनना, increase in population raise the market demand, यानी कि अगर पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो मार्केट demand बढ़ेगी। क्लियर है नहीं क्लियर है? While decrease in population reduces the market demand. भाई ज्यादा लोग होंगे तो ज्यादा demand करेंगे, कम लोग होंगे तो कम demand करेंगे, सिंपल है। तो यहाँ पे क्या निकल कर आएगा, अगर हमारी पॉपुलेशन इंक्रीज करेगी तो demand भी इंक्रीज करेगी, ऑन द अदर हैंड अगर हमारी पॉपुलेशन डिक्रीज करेगी तो demand भी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। कैसा रिलेशन है, पॉजिटिव रिलेशन है। कैसा रिलेशन है ये, पॉजिटिव रिलेशन है, पॉजिटिव रिलेशन। सेकंड देखो sir, consumption of, uh, composition of population. Composition का मतलब सर पॉपुलेशन में प्रोपोर्शनेट कैसा है। जैसे मान के चलो, जैसे फॉर एग्जांपल सपोज करके चलो, हमने बात करी, हमने बात करी एक पॉपुलेशन वन लाख की है, हम एक सिटी को एक मार्केट बोल रहे हैं और उस सिटी की पॉपुलेशन वन लाख है। वन लाख में, वन लाख में बच्चों सेवेंटी थाउजेंड ऐसे लोग हैं जिनकी एज ट्वेंटी फाइव है। एक लाख लोगों में से सेवेंटी थाउजेंड ऐसे लोग हैं जिनकी एज ट्वेंटी फाइव है। तो कंपोजिशन कैसी है इसका? कंपोजिशन यंग पीपल का है, यंग पीपल का है। तो यंग पीपल के लिए जो demand होगी वो यंग प्रोडक्ट वाली होगी। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो यानी कि demand जो है ना कंपोजिशन के ऊपर भी डिपेंड करती है। दूसरा इसका एग्जांपल ले सकते हैं कि मान के चलो ये यंग नहीं है, सेवेंटी थाउजेंड सर मेल है, आ, फीमेल मान लेते हैं लोग, सेवेंटी थाउजेंड फीमेल है और थर्टी थाउजेंड मेल है। मेरे को एक बात बताओ सर, पॉपुलेशन तो एक लाख की है, लेकिन कंपोजिशन के ऊपर भी demand डिपेंड करती है कि उस कंपोजिशन यानी कि पार्ट, सर सेवेंटी थाउजेंड फीमेल थर्टी थाउजेंड मेल, तो यानी कि demand कौन से प्रोडक्ट की ज़्यादा होगी, उस प्रोडक्ट की ज़्यादा होगी जो कि फीमेल को पसंद आएगा, यानी कि फीमेल प्रोडक्ट की demand ज़्यादा होगी। तो कंपोजिशन ऑफ पॉपुलेशन ये वाली चीज़ होती है, also affected demand for a commodity, यानी कंपोजिशन के ऊपर भी demand डिपेंड करती है। सेकंड है क्या, सीजन एंड वेदर। यार इसके ऑफ कोर्स सब करती करती है, मान के चलो विंटर्स हैं विंटर सीजन है तो जैकेट्स वगैरह की यानी कि विंटर प्रोडक्ट की demand इंक्रीज हो जाएगी। जैकेट्स हैं, ग्लव्स हैं, कैप्स हैं, हुडीज हैं, इनकी demand इंक्रीज हो जाएगी। अगर हम बोलेंगे समर सीजन है तो टी शर्ट्स, जॉगर्स, इनकी demand इंक्रीज इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, बात आई समझ में या फिर नहीं है? यानी कि सीजन के हिसाब से भी demand चेंज होती है। समर सीजन में सर सीजनल फ्रूट्स आते हैं, यानी कि उनकी demand इंक्रीज हो जाती है। विंटर के कुछ और फ्रूट्स होते हैं, उनकी demand इंक्रीज हो जाती है। तो यानी कि सर चाहे हम लोग फूड की बात करें, चाहे हम लोग फैशन की बात करें, चाहे हम लोग किसी और प्रोडक्ट की बात करें, तो वो सीज़न के अकॉर्डिंगली क्या होती हैं, चेंज होती रहती हैं। अगर हम लोग बात करें, हम कहते हैं ना फेस्टिव सीजन आ रहा है, फेस्टिवल का सीजन आ रहा है, जो हमारे इंडिया में सितंबर में स्टार्ट होता है और नवंबर तक खत्म होता है। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो उन फेस्टिव सीजन में हम लोगों की किस प्रोडक्ट की demand बढ़ती है? कपड़ों की बढ़ती है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की बहुत ज़्यादा demand बढ़ती है, ज्वेलरी की demand बहुत ज़्यादा बढ़ती है। क्लियर है नहीं क्लियर है? डेकोरेटिव डेकोरेशन के लिए जो आइटम होते हैं उनकी demand बहुत ज़्यादा बढ़ती है। क्लियर बात यह है ना? तो सीजन और वेदर की भी मार्केट demand को अफेक्ट करते हैं। थर्ड है क्या बच्चा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। सर हमने ये पता है कि हमारे इंडिया में ना एक बहुत बड़ी कमी है। हम लोग बहुत बार डायलॉग अपनी मूवीज़ के अंदर सुन चुके हैं कि अमीर और अमीर होते चले जा रहे हैं, गरीब और गरीब होते चले जा रहे हैं। रीज़न बीइंग कि जो इंडिया के अंदर जो एम्प्लॉयमेंट बटा हुआ है ना, वो सारा काम अमीर लोग लेके चले जाते हैं, गरीबों के लिए कुछ नहीं बचता। फॉर एग्जाम्पल अभी अगर हम लोग रिलायंस स्मार्ट की बात करें तो रिलायंस स्मार्ट में अगर हम लोग देखें, जब वो स्टार्ट हुआ ना रिलायंस स्मार्ट, तो देखो अंबानी जी के पास कोई कमी तो है नहीं, वो ऑलरेडी अमीर हैं, बट उन लोगों ने रिलायंस स्मार्ट खोलकर क्या करा, जो छोटे मोटे दुकानदार थे उनकी सेल बिल्कुल ख़त्म कर दी। तो इंडिया के अंदर ये है। अब इसकी वजह से क्या होता है कि अमीर और अमीर होते चले जाते हैं, गरीब और गरीब होते चले जाते हैं, जिसकी वजह से जो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना वो बिगड़ जाता है। कि अगर इंडिया की जीडीपी बढ़ रही है, इंडिया ग्रोथ कर रहा है, तो वो ग्रोथ सारी खाली जो है अमीरों की वजह से हो रही है, वो गरीबों की वजह से नहीं हो रही है। बात आई समझ में? तो अगर जहां पर इनकम कंट्री का इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होगा, यानी कि सबको काम करने के बराबर मौके मिलेंगे, उस जगह पे market demand of course increase करेगा, क्योंकि सब कमाने लगेंगे। लेकिन जहां पर इनकम डिस्ट्रीब्यूशन अनइवन है, उस जगह पर पीपल या तो बहुत ज़्यादा रिच होंगे या बहुत ज़्यादा पुअर होंगे। अब ऊपर वाले केस में सब लोगों के पास पैसा होगा तो सब लोग demand करेंगे, बट इस वाले केस में या तो सब लोग बहुत अमीर होंगे या बहुत गरीब होंगे। तो जब सब लोग बहुत ज़्यादा अमीर होंगे तो खाली अमीर लोग ही demand कर पाएंगे, गरीब लोग demand नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से मार्केट demand क्या रहेगी, लोअर लेवल पर रहेगी। फिर क्या आपका बच्चों demand function, demand function, demand function क्या बताता है? Demand फंक्शन को देखो, Demand function shows the functional relationship. Functional relationship याद कर लो शब्द को, फंक्शनल रिलेशनशिप किसके बीच में बताता है? Functional relationship, quantity demanded for a particular commodity and the factors influencing it. यानी कि जो demand फंक्शन है ना, demand फंक्शन एक फंक्शनल रिलेशनशिप बताता है किन किन के बीच में, सर demand के बीच में और वो फैक्टर्स जो कि उस demand को अफेक्ट करते हैं उनके बीच में फंक्शनल रिलेशनशिप बताता है। क्लियर है नहीं क्लियर है? अब आता है क्या इंडिविजुअल demand फंक्शन। पढ़ा ही था इंडिविजुअल demand के बारे में, जो कि एक कस्टमर की demand को क्या करता है, अफेक्ट करता है, उसको बोलते हैं इंडिविजुअल demand फंक्शन। तो individual demand function refers to the functional relationship between individual demand and the factors affecting individual demand. Clear है नहीं क्लियर है? तो यानी कि इसको शो कैसे करेंगे सर? डीएक्स का मतलब demand for the X commodity is equal to function, कौन कौन से, price of the related goods, price of the own commodity, price of the related goods, income, taste and preferences, future expectation. ये पांच फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से demand को इफेक्ट करते हैं। ये पांच फैक्टर demand को इफेक्ट करते हैं और इनके बीच में फंक्शनल रिलेशनशिप है जिससे क्या बोलेंगे, फंक्शन बोलते हैं। अगर मैं आपको ना ये चीज लिखवा भी देता हूँ यहाँ पर, बच्चों नोट डाउन कर लेना। डीएक्स का मतलब क्या होता है, demand for commodity X, demand for commodity X. PX का मतलब क्या हो गया, price of commodity X. PR का मतलब क्या हो गया उस जगह पर, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, वही सब्सटीट्यूट गुड्स और कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। वाई का मतलब क्या हो गया, इनकम। टी का मतलब क्या हो गया, टेस्टेस एंड प्रेफरेंसेस। और ई का मतलब क्या हो गया, future expectation, future expectation of prices. तो एक इंडिविजुअल की demand इन पांच फैक्टर्स की वजह से ही तो चेंज होती थी, इन पांच फैक्टर्स की वजह से ही तो चेंज होती थी। तो इन पांच फैक्टर्स और demand में जो कि एक फंक्शनल रिलेशनशिप है उसी का बोलता है क्या बच्चों, individual demand function, individual demand function, individual demand function, functional relation है, उसी को बोलेंगे बच्चों क्या, इंडिविजुअल demand फंक्शन। क्लियर है नहीं क्लियर है? अब नेक्स्ट पढ़ते हैं क्या, market demand function. Market demand function यानी कि भाई फंक्शनल रिलेशनशिप होना चाहिए किसके बीच में, मार्केट demand और उसके फैक्टर्स के बीच में। तो यानी कि अब मैं डीएक्स यहाँ पे लिख दूं मार्केट demand और एफ से फंक्शन, फंक्शनल रिलेशनशिप शो कर रहा है। कौन कौन से फैक्टर्स थे, देखो पांच फैक्टर्स तो वही थे जो कि इंडिविजुअल demand कर्व को क्या कर रहे थे, अफेक्ट कर रहे थे। कौन कौन से, PX price of the own commodity अभी लिखवाया है, PR price of the related goods, income of the consumer, taste and preferences, future expectation.
और तीन फैक्टर और थे कौन कौन से? पीओ मतलब पॉपुलेशन एंड कॉम्पोजिशन, एस मतलब सीजन एंड वेदर, डी मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। चाहे तो आप लिख सकते हो यहाँ पर पीओ मतलब population and composition, population and composition, S मतलब सीजन एंड वेदर और डी मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि demand फंक्शन क्या होता है। कुछ भी नहीं होता, फंक्शनल रिलेशनशिप होता है demand और उसके फैक्टर जो कि उसे अफेक्ट करते हैं उनके बीच में। क्लियर है? Demand फंक्शन जब functional relationship between the quantity demanded of a commodity and the factors influencing it. तो दो तरीके के आपकी demand होते थे, इंडिविजुअल demand, मार्केट demand. ऐसे ही दो तरीके के demand फंक्शन भी होंगे, individual demand function, market demand function. Individual demand function जहां पर पांच फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं किसको, demand को। कौन कौन से? P X, P R, Y T E, P X, P R, Y T E, P X से price of the own commodity, P R मतलब price of the related goods, Y से इनकम, टी से टेस्टेस एंड प्रेफरेंसेस, ई से फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। और मार्केट demand में आठ, आठ फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं demand को, P X, P R, Y T E, P O, D, S. ठीक है, जहां पर पीओ का मतलब पॉपुलेशन एंड कॉम्पोजिशन है, जो एक्स्ट्रा तीन फंक्शंस हैं। पहला PO population and composition, second होता है आपका साइज, आपका सीजन एंड वेदर, थर्ड होता है आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। तो I hope आप लोगों को मार्केट demand समझ में आ गया होगा। बाकी जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है एक बार देख लेते हैं इसको, छोटा सा ही टॉपिक है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, एक बार इसको समझ लेते हैं। Sir what do you mean by change in quantity demanded और change in demand? Change in quantity demanded और चेंज इन demand में क्या डिफरेंस है बच्चों? एक मैं नॉर्मली अगर मैं बात करूं तो एक demand, ये demand फंक्शन हो गया, ये demand फंक्शन हो गया, यानी कि एक demand मैक्सिमम इन आठ तरीके से चेंज हो सकती है। ठीक है, मैक्सिमम इन आठ तरीकों से चेंज हो सकती है। अगर मैं बात करता हूं बच्चों, अगर मैं बात करता हूं ये बच्चों, इसको जो price of the own commodity है, प्राइस ऑफ जो प्राइस की बात करते हैं, अगर एक्स कमोडिटी की बात कर रहे हैं तो एक्स कमोडिटी के प्राइस की जब बात करते हैं, इसको बोलते हैं क्या बच्चों, मेन फैक्टर। इसको बोलते हैं क्या बच्चों, मेन फैक्टर्स, और इसको बोलते हैं क्या बच्चों, अदर फैक्टर्स।
तो जहां पर प्राइस, जहां पर, अ, प्राइस की वजह से demand में चेंज आए, यानी कि जो demand में चेंज आ रहा है वो प्राइस की वजह से आए, यानी कि जहां पर demand में चेंज आ रहा है बच्चों वो प्राइस की वजह से आए, वो प्राइस की वजह से आए, मेन फैक्टर की वजह से आए, मेन फैक्टर की वजह से आए, उसको बोलेंगे, उसको बोलेंगे बच्चों क्या, change in quantity demanded, change in quantity demanded. जहां पे मेन फैक्टर की वजह से चेंज आएगा, प्राइस की वजह से चेंज आएगा, उसको बोलेंगे change in quantity demanded. Clear है नहीं क्लियर है? और जहां पर और जिस जगह पर चेंज आया आपका किसकी वजह से, जिस जगह पर आपका चेंज आएगा अदर फैक्टर्स की वजह से, अदर फैक्टर्स की वजह से, तो उसको बच्चों बोला जाएगा क्या, change in demand, change in demand. बात आ गई समझ में यहाँ पे नहीं आई? बड़ा आसान है। अगर प्राइस की वजह से चेंज आ रहा है, price of the own commodity की वजह से चेंज आ रहा है, तो चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड। और अगर अदर फैक्टर्स यानी कि इन बाकी बचे कोई से भी किसी भी फैक्टर्स की वजह से चेंज आएगा तो उसे बोलेंगे चेंज इन demand. आओ देखो इधर, दो मिनट लगेंगे बस। चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड क्या होता है? Change in quantity demanded, Uh, change in quantity demanded refers to the specific quantity to be purchased, यानी कि वो क्वांटिटी जो परचेज करने वाले हैं किसके अगेंस्ट में, specific price of the commodity. यानी कि चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड में जो कमोडिटी परचेज करी जाएगी, जिस कमोडिटी की demand क्रिएट करी जाएगी, वो किसके बेसिस पर, कौन सा फैक्टर उसे इन्फ्लुएंस कर रहा है, उसका प्राइस। यानी कि डीएक्स किसकी वजह से चेंज होगा, पीएक्स की वजह से, price of its own commodity की वजह से। तो whenever demand for the given commodity changes due to its own price, due to its own price, यानी कि प्राइस में चेंज आने की वजह से अगर demand में चेंज आएगा, प्राइस में चेंज आने की वजह से अगर demand में चेंज आएगा, तो उसको बोलेंगे क्या बच्चों, change in quantity demanded, change in quantity demanded. और चेंज इन demand क्या होती है, जहां पर demand में चेंज आएगा किसकी वजह से, अदर फैक्टर्स की वजह से, अदर फैक्टर्स की वजह से। तो बच्चों यहाँ पर demand इंक्रीज करी, यहाँ पर, यहाँ पर demand डिक्रीज करी, किसकी वजह से, किसकी वजह से, due to P X, due to P X, ठीक है। और यहाँ पर क्या, अगर हमारी demand डिक्रीज करेगी, हमारी demand इंक्रीज करेगी या डिक्रीज करेगी, किसकी वजह से, अदर फैक्टर्स, अदर फैक्टर्स।
I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, बड़ा आसान है। चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड मतलब प्राइस अब demand को ऊपर नीचे करेगा, और चेंज इन demand का मतलब है जब अदर फैक्टर्स प्राइस को ऊपर, सॉरी demand को ऊपर नीचे करेंगे। क्लियर बात, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं। तो बच्चों आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। I hope आप लोगों को सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। आप इसको रिवाइज ज़रूर करिएगा और आप लोगों से बहुत एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और इस वीडियो को शेयर करें सो that आपके साथ वाले बच्चों को भी एक क्वालिटी एजुकेशन मिल सके। और आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर ये है कि आप अब हमारी यूट्यूब की जो नोट्स हैं, जो भी मैंने आपको नोट्स आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इन नोट्स को आप हमारे science and fun के ऐप से फ्री में, फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो तब तक के लिए tata, bye bye, take care everyone.